Hello Everyone, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके फ्रेंड PANDIT UPENDRA STUDY CLASSES में। गैस में जैसे कि आप लोग को यहाँ पे production_management के चैप्टर सेकंड वाले के बारे में कुछ आपको टॉपिक नेक्स्ट क्लासेस में मिले थे। आज का टॉपिक है तो गुण नियंत्रण क्या होता है और गुण नियंत्रण के कारक कौन कौन से होते हैं और इसकी इस प्रकार से तकनीक क्या होता है, इसका उद्देश्य क्या होता है, इसके लाभ क्या कौन से होते हैं, इन सभी टॉपिक के बारे में स्टेप बाय स्टेप जानेंगे। तो यहाँ पे वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, वीडियो लास्ट तक देखना तभी आप लोग को समझ में आएगा। तो वीडियो से बढ़ने से पहले एक चीज़ और आपको बता दूं कि अगर मेरे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करते हुए एक बेल आइकन का ऑपरेशन आएगा, वो बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा। इससे क्या होता है कि किसी भी प्रकार की वीडियो अपलोड होती है या फिर बनती है तो उसकी सूचना आप तक जरूर पहुँचे। ठीक, तो यहाँ पर देखेंगे जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं, पहला वाला टॉपिक गुण नियंत्रण क्या होता है। अब हम किसी भी प्रोडक्ट का निर्माण कर रहे हैं तो उसको सबसे पहले जानना होता है कि यहाँ पे उस किस प्रकार से उसका गुण है, यानी किस प्रकार से उसकी डिजाइनिंग की गई है और किस प्रकार से उसका यानी कह सकते हैं उसका समावेश, यानी किस प्रकार से उपभोक्ता उसे परिचित कर रहे हैं और किस प्रकार से उसके फ़ायदेमंद के लिए उस प्रोडक्ट को खरीद रहे हैं। इन सभी चीज़ों को यानी कि इन सभी चीज़ों को जानने के लिए हम इन प्रोडक्ट को बनाने के लिए इन सभी चीज़ों को जानना बहुत ज़रूरी होता है। अब यहाँ पे हम डिफिनीशन के माध्यम से देखेंगे तो डिफिनीशन आपका क्या कहता है कि गुण नियंत्रण की अभिप्रिया अभिप्राय एक ऐसी अब प्रक्रिया है, यानी हम फिर से देखेंगे यहाँ पे यहाँ पे हम डिफिनीशन के माध्यम से देखेंगे तो डिफिनीशन आपका क्या कहता है, गुण नियंत्रण किसके अंतर्गत आते हैं। तो यहाँ पे अगर हम किसी भी प्रकार के प्रोडक्ट का निर्माण करते हैं तो उसमें जो उत्पाद का गुण होना चाहिए, यानी कह सकते हैं यहाँ पे जो गुण होने चाहिए, जो निर्मित उत्पाद का गुण होना चाहिए वो किस प्रकार से बनाया जाए कि ज़्यादा से ज़्यादा व्यक्ति उसे प्रेरित करके उस प्रोडक्ट को ज़्यादा से ज़्यादा खरीदें। ठीक, तो यहाँ पे हम कह सकते हैं, यहाँ पे डिफिनीशन के माध्यम से देखेंगे तो डिफिनीशन आपका क्या कहता है कि गुण नियंत्रण से अभिप्राय एक ऐसी प्रक्रिया है जो किसी भी निर्मित उत्पाद के गुणों पर नियंत्रण रखने हेतु प्रयुक्त होती है। अतः वह प्रक्रिया जिसके द्वारा हम यह ज्ञात किया जा सकता है कि निर्मित उत्पाद में उपभोक्ता की आवश्यकताओं का कितना समावेश हो गया है कि और उत्पाद का विनिर्देश करने कितना अनुरूप है, गुण नियंत्रण के कहलाती है, यानी गुण नियंत्रण कहलाती है। इसका कहने का मतलब है कि यहाँ पे अगर किसी प्रोडक्ट का निर्माण करें तो उसमें जो भी प्रोडक्ट का जो भी उसमें गुण हो वो सभी प्रोडक्ट का विद्यमान होने चाहिए। अब कहने का मतलब है अगर हम किसी भी किसी भी किसी भी कोई भी कारखाना बनाएं या फिर हम कह सकते हैं अगर हम किसी भी साबुन का ही निर्माण करें यहाँ पे, तो उसमें ऐसे गुण होने चाहिए कि मैल को आसानी से काटने वाले होना चाहिए। तो इस प्रकार ना कि उसमें खुशबूदार होना चाहिए, इस प्रकार से ऐसे गुण होने चाहिए कि जो भी आपका जिस पर्पज़ से आप उद्देश्य उसका पूरा किया जा रहा है वैसे गुण नहीं हो, तो ऐसे गुण, ऐसी इस प्रकार से ऐसे गुण नहीं होना चाहिए। ठीक, जिस उद्देश्य से उसे बनाया गया है वो ऑपरेशन करने की यानी कैसे उस उद्देश्य का करने की क्षमता होनी चाहिए जो भी प्रोडक्ट का निर्माण कर रहे हैं। ठीक, यहाँ पे उसका कहने का मतलब यही है। और उसे उपभोक्ता इस बार एक बार खरीदें तो दूसरी बार अगर यूज कर, एक बार खरीदें तो उसे यूज कर रहे हैं तो दूसरी बार भी उसे खरीदने की आवश्यकता समझें। ऐसे गुण किसी प्रोडक्ट को बनाने के पहले ऐसे गुण होने चाहिए। अब आगे देखेंगे तो गुण नियंत्रण के अंतर्गत, गुण नियंत्रण के अंतर्गत उत्पाद का आकार, स्वरूप और प्रकार, कारीगर की साइज इत्यादि का निर्माण होना चाहिए, यानी इत्यादि का ध्यान देना चाहिए। अब किसी भी प्रोडक्ट को बनाएं, अब वहाँ पे उसका आकार दस, उसकी जो प्राइस है आप बीस रुपये या फिर दस रुपये कर दिए गए और वहीं पे आपका पाँच ग्राम या दस ग्राम का कुछ बना दिए, तो इससे क्या होता है, इस पर डिपेंड करता है कि आपका जो प्रोडक्ट है, ठीक, वहाँ पे उसकी साइज़ छोटी है। इस प्रकार से अगर उपभोक्ता एक बार ख़रीदेगा तो दूसरी बार ख़रीदने की आवश्यकता यानी कह सकते हैं वो सोचेगा नहीं उस प्रोडक्ट को ख़रीदने के, तो ऐसे गुण नहीं होने चाहिए, ठीक, जो भी प्रोडक्ट का निर्माण किया जा रहा है। अब आगे देखेंगे तो आगे क्या कहता है आपका गुण नियंत्रण विचारणीय कारक कौन कौन से होते हैं। अब यहाँ पे फर्स्ट आता है तो पूंजी लागत सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो जो भी प्रोडक्ट बन रहे हैं वो कम से कम प्रोडक्ट में यानी कम से कम पूंजी में वो प्रोडक्ट तैयार हो। नेक्स्ट आता है तो उत्पाद के विनिर्माण में प्रयोग की जाने वाली सामग्री कौन कौन सी हो रही है, ठीक, इसका भी हो सकता है। अब वहीं पे उत्पाद के निर्माण में प्रयुक्त होने वाले निर्माण विधियों तथा मशीन कौन कौन से होते हैं। नेक्स्ट आता है तो कार्यकारी परिस्थितियां कौन-कौन सी होती हैं। यहाँ पे इसके जो कारक होते हैं यानी गुण नियंत्रण के विचारणीय कारक कौन-कौन से होते हैं कि पूंजी लागत आ जाती है, और वहीं पे जो उत्पाद यानी कह सकते हैं निर्माण किए जा रहे हैं उनमें कौन-कौन सी सामग्री लग रही हैं और कौन-कौन सी विधियाँ, कौन-कौन से प्रोसेस अपनाए जाएंगे और कौन-कौन सी मशीनें यूज की जाएंगी, ये सब क्या होते हैं तो गुण नियंत्रण के विचारणीय कारक हो जाते हैं। नेक्स्ट वहीं पे बात करें तो गुण नियंत्रण तकनीक कौन-कौन से होते हैं। यहाँ पे हम डिफिनीशन के माध्यम से देखेंगे कि उत्पाद के निर्माण के दौरान उत्पाद का निर्धारित गुण स्तर कायम रहे और उसमें कोई गिरावट ना आए, इस गुण नियंत्रण की तकनीक के द्वारा ही संभव होता है। गुण नियंत्रण गुण नियंत्रण तकनीक के अंतर्गत क्या होता है कि अगर हम किसी प्रोडक्ट का निर्माण कर रहे हैं, बना लिए हैं और दूसरा जो प्रोडक्ट का निर्माण किया जाएगा तो इन्हीं के सेम रहेगा, इसके सेम ही पूरा डायरेक्शन रहेगा, इसका जो इस प्रकार से साइज है, जिस प्रकार से इसका गुण है, सभी प्रोसेस दूसरे वाले प्रोडक्ट में विद्यमान होने चाहिए। इन सभी चीज़ों को चेक करने के लिए यानी कह सकते हैं इन सभी चीज़ों को ध्यान देने के लिए किसका प्रयोग किया गया तो गुण नियंत्रण तकनीक का प्रयोग किया गया। ठीक, ये विभिन्न प्रकार के होते हैं। तो फर्स्ट आता है जैसा कि आप लोग को तो मानकों का निर्धारण करने के लिए उसका किस प्रकार से आकार किया गया है, किस प्रकार से उसका वजन है, इन सभी चीज़ों के लिए मानकों का निर्धारण किया गया। नेक्स्ट वहीं पे आता है तो उत्पाद के विनिर्देशों का मानक से तुलना करने के लिए, अगर ये प्रोडक्ट बन गया है तो इससे कुछ ना कुछ तुलना कर लिया जाएगा, इनके लिए भी किया गया। नेक्स्ट आता है तो विचलनों का विश्लेषण करने के लिए भी इसका प्रयोग किया गया। नेक्स्ट वहीं पे बात करें तो सुधार के लिए योजना बनाना, अगर कोई भी प्रोडक्ट खराब गया थोड़ा बहुत तो उसमें मिस्टेक हो गई है तो उन्हें सुधार करने के लिए भी कुछ ना कुछ योजना बनाना चाहिए, ना कि अगर कोई भी प्रोडक्ट खराब हो गया तो उसे फेंक दिया जाए तो उसमें जो भी रॉ मटेरियल्स लगे हैं उसकी क्या होगी, हमारी हानि होगी, यानी ख़राब हो गया तो उसे फेंक देंगे तो उसमें क्या होगी, हमारी हानि होगी ना। तो इसका सभी का ध्यान देने के लिए किसका प्रयोग किया गया, तो यहाँ पे गुण नियंत्रण तकनीक का प्रयोग किया गया। ठीक, नेक्स्ट वहीं पे बात करें तो गुण नियंत्रण के लाभ कौन-कौन से होते हैं, यहाँ पे देखेंगे डिफिनीशन के माध्यम से, तो यहाँ पे देख पा रहे हैं तो उत्पाद का उच्च गुणवत्ता स्तर प्राप्त होता है। अब यहाँ पे गुण नियंत्रण अगर किसी प्रोडक्ट का बना लिया गया, अब उनमें जो भी प्रोसेस है, यानी कह सकते हैं जो भी प्रोसेस जिस उद्देश्य के लिए बनाया गया उन उद्देश्य की पूर्ति उसमें सभी प्रकार की शामिल है, तो क्या होगा आपका जो उसका स्तर होगा, यानी उस, उसका स्तर होगा वो बहुत ऊंचे तक जाएगा। इसका कहने का मतलब यही हुआ, अगर कोई भी उपभोक्ता उस प्रोडक्ट को खरीद ले रहा है और ख़रीदने के बाद उसे यूज़ किया और वो स्तर यानी जिस उद्देश्य से वो लेके आया प्रोडक्ट को, वो उद्देश्य आपका पूरा हुआ, तो दूसरी बार जब वो यूज़ करेगा तो उसको इसी वही वाला प्रोडक्ट खरीदने की कोशिश करता है। ये सब किसके मानते आते हैं, तो उच्च गुणवत्ता स्तर प्राप्त करने के लिए आ जाता है उसका गुण नियंत्रण के। नेक्स्ट वहीं पे बात करें तो बाजार में उद्योग की संख्या बढ़ती है। अब यहीं पे कहने का मतलब है अगर प्रोडक्ट का निर्माण किया गया है उसमें जो भी गुण है सभी रूप से विद्यमान है, ठीक, दो सारा एक बार प्रोडक्ट कोई भी खरीद लेता है उपभोक्ता तो उसमें सभी विद्यमान उपस्थित होते हैं, तो यहाँ पे एक लोग देखेंगे तो दूसरे लोग भी उसमें खरीदने की कोशिश करेंगे ना, तो क्योंकि सभी गुण इसमें विद्यमान है, तो ये सब किसके अंतर्गत आते हैं, तो गुण नियंत्रण के अंतर्गत आ जाते हैं। नेक्स्ट बात करें तो उत्पादकों, उत्पादकों और उपभोक्ताओं के मध्य संबंध मधुर होते हैं, ये भी इसी टाइप का हो गया। नेक्स्ट आता है तो उत्पादन दर में वृद्धि हो जाती है क्योंकि खराब माल की संख्या लगभग नगण्य हो जाती है। यानी कहने का मतलब है उस प्रोडक्ट को बना लिया गया, अगर बनाने के बाद उसका आकार सही रूप से सभी रूप से यानी कह सकते हैं गुण नियंत्रण रखा जाता है तो प्रोडक्ट हमारी ख़राब होने की बहुत ज़्यादा बहुत कम ही चांस रहता है। इससे क्या होता है जो उत्पादन दर होती है बहुत ज़्यादा अधिकतम होती है। नेक्स्ट बात करें तो बिक्री के उपयुक्त ग्राहक संतुष्ट होते हैं। अब कोई भी प्रोडक्ट खरीदा गया उसमें जो भी ग्राहक होंगे वो सभी रूप से संतुष्ट हैं, यानी आपका जो जिस पर्पज़ से लिया गया पर्पज़ से लिया गया वो आपका पर्पज़ है, उस उद्देश्य वहीं से है उसमें प्रोडक्ट को, तो इससे क्या होगा कि आपका जो ग्राहक होगा वो सही रूप से संतुष्ट होगा।
दूसरी बार अगर वो यूज़ करना होगा तो उसी, उसको उसी वाला प्रोडक्ट लेने की ज़रूरत पड़ती है। ठीक, नेक्स्ट बात करें तो ये सब किसके अंतर्गत आते हैं, तो गुण नियंत्रण के लाभ के अंतर्गत आ जाते हैं। नेक्स्ट बात करें तो गुण नियंत्रण के उद्देश्य कौन-कौन से होते हैं। फर्स्ट टॉपिक आता है तो उत्पाद की किस, किस्म व गुण पर नियंत्रण करना। अब जहाँ पे किस प्रकार से उसकी बनावट की गई है, इन सभी चीज़ों को नियंत्रण करने के लिए हम किसका प्रयोग करें, तो गुण नियंत्रण का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट बात करें तो उपक्रम या कारखाने की ख्याति को बढ़ाना, किस प्रकार से उसकी यानी कह सकते हैं उसका उद्देश्य बनाया गया है। ठीक, यहाँ पे तरह तरह के विभिन्न प्रकार के, इसका कहने का मतलब है कि तरह तरह के प्रोडक्ट को बेचना, तरह तरह के प्रोडक्ट को बनाना, इससे किसके अंदर आते हैं, तो ख्याति को बढ़ाने के लिए अंतर्गत आ जाते हैं। नेक्स्ट आता है तो उत्पादन कठिनाइयों को दूर करने के उपाय योजना बनाना। अगर कोई भी प्रोडक्ट बना रहा है उसमें जो भी कमियाँ आ रही हैं उनको दूर करने के लिए हम किसका प्रयोग करें, तो गुण नियंत्रण का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट वहीं पे आता है तो प्रक्रम में सुधार करके अस्वीकृत होने वाले उत्पादों की संख्या को कम करना। अगर कोई भी प्रोडक्ट खराब हो रहा है तो उसमें जो भी अस्वीकृत पदार्थ हो रहे हैं उनको हटाकर दूसरे प्रोडक्ट का निर्माण करके यानी दूसरे प्रोडक्ट की जानकारी प्राप्त करके उसे बनावट करना, जिससे क्या होता है कि जो आपका अस्वीकृत यानी खराब पदार्थ होता है तो उसकी संख्या बहुत कम हो जाती है। नेक्स्ट बात करें तो प्रक्रम और मशीनों की आवश्यकताओं को सेट करना, सेट करना, जो आपका जिस प्रकार प्रोसेस पर बनाया जा रहा है प्रोडक्ट और उसकी जो उसमें मशीन लग रही हैं उन सभी चीज़ों को एक प्रकार से सेट कर देना। सेट करने के बावजूद क्या होता है कि आपका अगर किसी भी दूसरे प्रोडक्ट का निर्माण करते हैं तो मशीन को यानी फ्रेम को दूसरे जगह पे प्रोडक्ट के सेट करने की आवश्यकता नहीं होती है, जो कि पहले, पहले वाले मशीन को सेट किया गया है तो उन्हीं के बेस पे जो भी आपका प्रोडक्ट बनेगा वो सभी प्रकार से एक ही प्रकार के सेम बनते चले जाएंगे। इससे क्या होता है, ये सब किसके अंतर्गत आते हैं, तो गुण नियंत्रण उद्देश्य के अंतर्गत आ जाते हैं। तो I hope guys यहाँ पे आपको जितने भी टॉपिक बताए गए एकदम इजी ढंग से समझ में आया होगा। तो बस गाइज आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।